जैसे ही आय होता है, हम उसको अपने डेविट चाहिट में लिख लेते हैं, पैसा जितना आया, उसको क्रेइट बिल देते हैं, लिकिन कुछ ऐसे पैसे होते हैं, कि अर्णिंग हो लेकिन वह हमको रियलाइज नहीं होता है. तो यह जो debit और credit का जो difference होता है पतलब पैसा जितना हम कमाया जो एक्रू हुआ और जो पैसा हमको actual में गेन हुआ है जिसमें आपका कमायाथ करेंगे तो आता है एक अगें एक कंपोनेंट हैं यह साइडी चार्जी फिर आता है संतिंग चार्जीं फिर आता है अदर्स उसके बाद एक अलग कंपोनेट आता है एकाउंट ऑपिस बादन सीट डिमांड लेकर वर्वल एंड कैसे इंट्राइट आप मैंने देखाए कि मैंने टॉपिक का भी नाम ही है मैं सब को बताऊंगा वन वाइब आज भी मेरा क्लास एक तल भी परियास कर तो आप पहले वन बाइबन सुनें जो आपका जो आप अगर कर रहा है तो अधिक पॉइंट कर ले सकते हैं रख के रूप में जैसे कोशन में ट्रैफिक सस्पेंस भी आता है और इस टेसं और स्टेंडिक भी आता है जो नो टाइब आफस्टेंडिक ही है लेकिन एक ऐसा आ मतलब मतलब रिस पॉंस अधिस सब्सक्राइब की पेमेंट उनको उनके यह एक रूफ है तो वह लेकिन कुछ ऐसे अर्मी आते हैं जो हमारे ट्रैफिक एकांट ऑफिस के द्वारा होते है या उसके लिए स्टेसं मास्टर नहीं है तो जिसके लिए सिर्प स्टेशन के अलावा जैसे एकांट ऑफिस बैलंसी टेसंट्रांजी और डिमांड रिकवर जिए अगर हम इस टेसंट आ जोड़ देते हैं यह हमारा कालाता है तो आपको प्रिशन में सॉट्मोट सकता है कि आपको सबसे पहले इस टेशन और श्रेंडिंग के और मूग पहले हम लोग ट्राफिक सस्पेंस ट्राफिक सस्पेंस हुआ कि रेलवे स्टेशन पे वैसा अर्जित आए जो की एकुरू हो गया है परन्तु रेल की एकाउंट में अर्लिंग के रूप में नहीं है अर्थार रेलवे को आंधनी हो गई तो इसको ऐसा एक्षण में हम रियलाइस नहीं कि त अच्छल में ट्राफिक सब्सक्राइब तो हम लोग जैसा कहें कि इसमें इस्टेशन आउस्ट्रेंडिंग प्लस एओवी डिमांड डिकवरबू एंड कैसें ट्रांजिट आता है आपको पूछेगा कि एओवी क्या है स्वाट मोट्स में इमांड डिकवरबू क्या है कैसे सबसे पहले मांगे को इस स्टेशन आउस टेंडिंग फोकस करें किसे संव ट्रेंडिंग कि यह विए सोट नोट में कि आप इसे लिखेंगे कि स्टेशन पे चुके स्टेशन माश्टर जो बनाता है वह अपना मंध वाइस एक बैलन सीट त्यार होता है उसका और बैलन सीट में जितना इसके station पे earning होता है वो उस earning को जतना तरह आय उसके है एक सब्सक्राइब जिद्ध करने के बाद वह देखता है कि कितना पैसा unrealized हुआ वह हमारा station outstanding मतलब station outstanding के को बढ़ाता है और इसको अगले मां कर देते हैं जब अगले मां बनाइगा इस एमांट को वह अपने बैलेंस में लेगा और एक्च्वल में ट्राफिक वह हमारा ट्रैफिक सस्पेंस का ही एक पार्ट है यह कुछ और नहीं अगर आपको अब्जेक्टिव क्वेश्चन में आ गया टिक मारने के लिए इसका पार्ट है तो यह ट्राफिक सस्पेंस का पार्ट है तो यह है अप समझें हम आपको क्लास के बाद यह पूरा लिख करके देंगे ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना अब हम लोग आते हैं कि के अगरा कंपोनेंट होता है उसमें एक मेजर वैं उन है तो अब जिसमें प्रेट नॉट हैं यह इस अब अब नहीं कर देंगें अभी कहीं रेइर में किसी केस केस में यह आ रहा है कि जैने टू पेक केस में आ था कि माल बूग कर लिए और अगला स्टेशन पर जो माल गय वहां पार्टी पेमेंट करेंगा तो उस केस में फ्रेट आंग होता है या फ्रेट नॉट आंग राइज होता है तो आप हम लोग क्योंकि आप पढ़ना है और आपको एक्जामरेशन में लिखना पड़ेगा योग कि अभी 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 हमारे ट्राफिक सस्पेंस में ख्रेट ऑन हैंन्ति या बैलंस जेग करता है इसलिए इसको हमको जानना है कि होता क्या लिखाल काव पढ़नापुर से यह पहुंचा कहरों कि पार्टी कोई आना है तोन हमारा जैसे ही पहुचा मस्तर क्या करेंगा जैसे ही माल आया वो अपने बेलंस यह से ुर्ण ले देगा कि भाई को माल आया है जिसका वेलू 500 रुपया है पार्टी 500 रुपया देगा और इसको अपना माल को ले जाएगा तो हम क्या करेंगे अपने इस्टेशन बैलनसीट के डेविट शाइग में अपरेट हो हैं हम उसको 500 रुपया से अपने डेविट कर ली अब पता बाइचला कि भाई पार्टी तो उस महीन माल लेने आया ही नहीं जा पार्टी को सकता इंफॉर्मेशन नहीं हो तो हमार्टी है कि हम जो जो से जहां से बात करें कि मेरे पास आया है माल कर दो नहीं आ रहा है आप उसका एड्रेस की या फोन के चुर्ट एक्चल में उसको प प्रक्रिए जैसा मतलब पढ़ते हैं तो उनको दिया जाता है कि आप लोग उसको आड़ेस दीजें तो हम रूब उसको करते हैं और पार्टी है करकर के हम से माल लेटा है जैसे माल ले अगर पार्टी माल नहीं दे और हम उस मंत के बैलंस को क्लोस कर रहे हैं और मास्टर जो भी पार्टी है तो यह डेविट हमारे उपर रिफ्लेक्ट करता रहे हैं तो यही एक्च्वल में हमारा फ्रेटाइन क्या हुआ इसका क्लिरंस कैसे होता है अगर क्या करेंगे अपने पास तो बहुत दिले तक रखेंगे नहीं अएक लिम्टेट टाइम तक हम नहीं आया हम इसको आउक्षिन के थूर करते हैं कभी कभी क्या हुआ कि हमको जो इन्वाइस आना चाहिए वह इनवाइस वेगर भी नहीं आ पाता है तो हम जैसे बताए कि हम तो फिर से पता करना पड़ता है तो फ्रेट ऑन है अच्छल में यह है कि माल हमारे पास आ गया लेकिन पार्टी माल नहीं रिसीप किया और बैलन सीट उसमरीने के प्रोज करें तो वह जैवित जो बांट से गुआ जितना का माल हमारे पास पड़ा है कि पार्टी पैसा हा देगा तो वह हमारा फ्रेट ऑन है यह जनरली फ्रेट ऑन है जी के समय आता है यह कोशिंग पूछा जा सकता है कि फ्रेट ऑन हैंड किसका पार्ट तो अब लोग जब आते हैं कि फ्रेट नॉट नॉट वाइसे बीज़त नॉट पारट नॉट करता है माल भूप होने के बाद क्या होता है कि एक इन्वाइस वेगरा होता है जो रिलेटेड उस्टेशन जहां माल जाना है वहां पहले पहुंच जाता है लेकिन हो सकता है कि वो माल उसके पास आया ही नहीं हो सकता है रास्ता में माल पुला जाए आगे बढ़ जाए कभी कभी आप देखते हैं कि आप माल बुक किये और आपके इस्टेशन पर नहीं उत्रा हो आगे चलागे लेकिन तो रिलिकेड एस्टेशन तो उसको डेविट में लिये हुए है आप पार्टी आ लेने के लिए पार्टी के लिए तो आपके पास माल है न वहां तरेखेशन बैलन सीट के डेविट में ले परन्तु माल इस्टेशन पर पहुंचा ही नहीं तो ऐसे सिति में क्या होगा कि जो फर्वाडीं से जहां से माल भूप हुआ था हम पूछ चाज करेंगे भाई कि हमारे सेशन पर भी तक माल नहीं पहुंचा है या तो या हो माल का रास्ता का परिवर्तन विए ना था पता चला के रूप में हो गया है वह अग्ला वूस्य हो गया यह एक केस यह भी होता है कि हम आपके लेकिन लास्ट मोमेट पे किसी करण से हम पाल को यह अगला इस्टेशन के पास एविट ले लिए और आप तो माल भेजा ही नहीं या माल भूपी नहीं हुआ उस केस में क्या करेगा जिस से उसको यहां पर जोड़ी हो गया वह इस अस्टेशन पर एक और चासेट बेजेगा और उसमें यह वर्मन्द होगा कि भाई यह माल आपके हो गया तो यह सही है करेंगे मतलब certified और चासिट के तुरू वो क्या करेंगा जो को certified करेंगा तो हमारे पास भेज देगा पार्टी हमारे पास पहुंचा हुआ है अब एक थर्ड इंपोर्टेंट अलिमेंट आता है जो हमारा वो है जो कुशन में आपको अक्सर पूछते हैं आप स्वार्ट में पूछते हैं कि वार्फिच चार्जेश क्या तो यह वैसे चार्ज है जो कंसाइनमेंट को कुछ निश्चित मुक्त अभी के बीत जाने के बाद भी स्विपूर्दगी लेने के लिए नहीं आया तो उसके कारण हम लोग फाइंड करते हैं जैसे माल हमारे यहां आया हम अपने जो जहां पर माल को रखते हैं जो इंडिय जो माल हमारा है उसके अधार पर फ्री टाइम होता है एक दिन का दो दिन का ऐसा अलग अलग होता है तो आप शिर्फ वर्ट फ्री टाइम जूज करेंगे कि निदार फ्री टाइम में अगर पाटी माल लेने के लिए नहीं आ तो हम लोग क्या करते हैं कि उस आवठी के तो वहां उसके ले ले रहे हैं कि हमारे रैंट का वकंडर के वे उप्योग कर आभ सकते हम इसे हे दूसरा Cum Half ऐ हम ओड़िया करने तो तो भाठी वार्फी चार्ज में यह अलग लग इसका रही होता है अलग है क्या है बार्फ पर हमारा है अधर हमारा है तो पाल आने के बाद हमारा कोच लग गया और माल हमारा अभी नहीं उतार पार रहें है भी एक फ्री टाइम होया लेकिन वह तुक माल लोड नहीं किया जा उनलोड नहीं किया कि हमारा जो वैगन मैं एक्सट्रार यूजे लिया है अगर वह अग्रा माल होने के लिए रेडी हो जाते है तो मेरा इस व्हों नहीं से बचाने के हुआ हम लोग डैवरेज चर्जेज के रूप में पारटी से होगते हैं ताकि वह जल्दी से जल्दी अपने हमारे प्रविश्च से हमारे बतब जो मैं है जहां पर माल उसका लदा है वह लेकर लेकिन पार्टी उसको लेके तुरंते नहीं ले गया तो वह हुआ वार्फिज चार्जिज हुआ कि वैगन से फ्री टाइम में नहीं उतारे तब वार्फिज चार्जिज कब हुआ जब मेरा रेवियम माल तो उतार ली है लेकिन हमारा प्लेस को वह पुदान के रूप में यूज़ कर रहा है तो यह यह वार्फिज चार्जिज आप देखें कि फानेंशियर प्लोज होते होते यह बहुत सारा इलमेंट इसको माफ कर दिया जाए इसके पीछे रीजन क्या होत माल हम लाए जो हम अगर डेमरे चार्जिज की बार करें माल हमारा आ गया बड़ा कंसाइन नहीं तो रेलेवे उस मुताबिक क्रेन या वैगन हमको क्रेन उपलाद कराएगा तबी तो हमको माल उतार पाएंगे या हमको वैसा प्लेस देपाएगा ताकि हम माल को उतार सके त तो कहीं ने कहीं यह एक खामी होता है जिसके कारण लास्ट में हम अपना आवेदन देते हैं कि आपका मेरा फॉल्ट नहीं है यह आपका फॉल्ट है तो जीम और डियारम को कुछ लिप्टेट पावर दिये गये हैं इसको माफ करने के विए वो इसको माफ करते हैं आपको बढ़ेंगे नहीं माल देंगे नहीं और हम पे आप चार्ज लगा रहे हैं तो यह चार्ज भी बाद में हमको एक निग्वादल समय के बाद हमको उसको चुकि वह अपना कारण उनका जीमीन है वो चीमीन कारण हमको बताएंगे उनके इस आधार पे हम उनको यह चा तो आप देखेंगे कि हमारा लगभग जो एक बहुत बड़ा आउट्स्टेंडिंग जो होता है लगभग कोल्टी से कोल्ट की हम बात करने सारे तो कोल्टी सी में सलाना जो लगभग समझे कि अगर 80-90 कोर का इक्रूवल हो रहा है तो उसमें लगभग 20-25 अप्रॉक्स हमा यह है हमारा वार्पिज और यह जो अभी हम लोग चार एलमेंट का चार्चा किये वह स्टेशन आफ्रेंडिंग के पार्टे प्रेट अन हैं प्रेट नॉट अन हैंड वार्फिज एंड और एक चीज़ ध्यान के जनल यह मतलब अगर यह कहा जाए कि उसके of standing parts आै अब आपके घुत offshore सब्सक्राइब लेकिन पार्टी उसको डिलिवरी लेने नहीं आया तो जैसे माल आ जाता है इस्टेशन मास्टर का डिविटी है कि उसको डेविट लेना है पैसा जब देगा तभी क्रेडिट तो वैसा आइटम कि जब तक पार्टी हमसे माल लिने नहीं आता है हमारा डेविट सो करता रहता है यानि पैसा पैसा रिलाइज नहीं हुआ तो वह हुआ फ्रेट अन हैंड अब आईए फ्रेट नॉट हैंड नॉट अन हैंड मतलब हमारे पास क्या होता है कि जिनरली हम जैसे बताएं कि इन्वाइस पहले आ जाता है या एंपिए जिसको काते हैं मसीन प्रिंटेट एफसेक्ट वो मंतिली एक बार लगवग दस बारत तारिक तक सारे स्टेशन को प हम बोलते हैं जो टेक्निकल है है उसका सेशन लास्ट में रखा जाया है साउंड बिल्कुल आरा है आपको परसुल होगा प्लीज उसको चैट करिया अगर सांड नहीं आ रहा है वीडियो नहीं आ रहा है नेट वर्क का इश्वा है तो प्लीज उसको चैट करिए ना कि आप बीच में वह से डिस्टर्ब करिए चैट करिए हम लोग हमारे पूरी टी में आपको इसमें सपोर्ट करेगी अगर कि कोई साउन यह अल्री है यहां पर आईटी सेंटर में बैट करके वहां पर लोग सुन रहे हैं वहां पर भी उनका सब्सक्राइब करें आपको इस केस को हम लोग काते हैं मतलब फ्रेट जिसके कारण हमको फ्रेट मिलना है फ्रेट हमको किसे कारण मिलना किसी बीजन से हो सकता है यहां इस कारण से वह इस्टेशन पर नहीं आया। लेकिन हमारा माल नहीं पहुचा है, तो यह हमारा होता है, फ्रेट नौट वान हैंड का केस, इसको हम लोग क्लियर करते हैं, कि यहां पहले जो बुकिंग इस्टेशन है उससे वाथ करते हैं पाक करने के बाद जब जिस्तिती पता चल गया कि नहीं बूकिंग नहीं हो पाया फाइनेली या चोरी हो गया तूट गया तो उस वह उसको certify करता है कि हाँ इसके कारण आपका माल नहीं पहुचा तो उस चासीट के अधार पे इसको certified अधार पे हम क्या करेंगे हम अपना जो मेरा प्रेट नॉट वान है उसको हम clear करेंगे तो question यह भी पूछ सकता है करेंगे अगर माल नहीं आपका जवाब यह हो सकता है कि certified of a charge sheet के थूँ हम इसको clear कर सकते हैं तो जैसा मैंने कोई पुछे थे कि अधार पाया था तो अभी हम लोगों ने लगवक चार आइटम इसकस कर लिया है अधार हमारे स्टेशन और स्टेंडिंग के पार्ट है और मैंने अगें बताया कि यह हमारे पूट्स प्रेट के इंतरगाता है बताब बूट्स बैलन सीट में यह आफस्टेंडिंग का पार चार है लेकिन आप और वाइस देखेंगे तो एक्स वाई और जैट तो फोड़ा सा एवेर रहेंगे आपको इंटेलिजेंट हैं आप सम लोग तढ़ रहे होंगे वोड़ा बस तो एक आपका अगला इस्टेशन और स्टेंडिंग का पार्ट है एड्मिट डेविट एड़ टो यह जो आता है एकल में कोड़िकारण आते हैं मुक रूपसे कभी मैं भी आ सकता है स्टेशर सोhost प्रोसी होता है इसके सबसे बड़ घियंग होता है कि हम हमारे बैलंस हमारे ट्रैफिक एकाउट में दो सेक्षन होते हैं और गुट्स वेलंस रूप है कि वह बैलंस सीट की जांच करते हैं क्यारा कि जो माल भूक किया गया है इसका एतना होना चाहिए उससे कम भी लिया गया तो इस अधार पर यह कंगर आता है करुदे लेकिन उस से जदे का मामला है तो अब हम लोग is करेंगे और एक कॉपी हम लोग अपने पास रखेंगे और दो कॉपी हम लोग घेज देंगे इस्टेशन से रिडेट है अब वो इस्टेशन मास्टर के ड्यूटी है वो इस्टेशन आया जैसे हमारा एलर सीट मिलेगा वो डेविट में लेना उसका काम है उसमें कोई लेकिन कुछ ऐसे होंगे जो उसको लगया कि नहीं भाद ये जो दिया गया है ये सही नहीं है ये गलत है है वह अपने गलता का रिजन देते हुए हुए हमारे पास जो दो कॉपी में भेजये थे इसमें लिए ऐन्मार्ट करएगा कि नहीं आपने जो रिजन दिया है वह रिजन सही नहीं यह यह ऑबजेक्टेट दिबिट तो उसको लेने मजबूरी है लेकिन ये जैसा पार्टी वो स्टाफ चाहे नहीं है आप सेलरी से कटवाईए कैस के रूप में जमा कर देए लेकिन रेल्वे का वो जो रेवनी लॉस हुआ है उसको आपको समीट कर देगा यह उसकी जीवती है लेकिन अब्जेक्टेट में क्या हुआ कि अब वो रिमार्स टालब रिम जुग जारी कर दिए और इससी जाडי घ्र लिए लयए ऑर यसर आपकोस के लिए यह तो जो क्रेडिट एड़ाइसमों जाड़ि कर दिये त्टेषरिए कि परेडिट कहले है कैसिट्च इस्टिर्ट मास्टर पांशिर उसकी जाड़ी developer ऐसे सब्सक्रीन सब ट्रीजन हम में वह सही है क्रेडिट इद्वाइन श्कारश के लिए हम खतम होगे लेकिंग कुछ ऐसे भी केस होंगे कि नहीं जो वो जस्टिफिकेशन दिया वो जस्टिफिकेशन सही नहीं है तो उसको मजबूरन उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा और वो एड्मिटेट डेविट में कनवर्ट हो जाए और यह हमारी ड्यूटी है कि उसको हम कैसे पैसे को रियलाइ पिदिए की निसें ने पड़ें जनरेली यह मामला काफी लंबा तखी सकते हैं कि कहीं ने कहीं हमारा कम्जोरी होता है अगर अभी आपेशन ने लिए पैस है तो उसमें कुल लेकिन यह देखें कि बहुत वर्सों से चल पाँ क्योंकि इतना पेपर होता है कोट के स्मेटर आ जाता है आदमी रिटायर होता है तब जाकर कि वह पैसा हम लोग उसको क्लियर कर पाते हैं तो इसको हमारी ज़रूरत है कि हम इसको अटेंटिक हो करके कोडिनेट करके इस मामल हैंगे देख रहे हैंगे एक हाता है साइडिंग चार्ज होता क्या है कि जिस्टैशन ओंस्ट्फु नंकर निंग सब्चा कराक्र तो आप आते हैं साइडिंगंच होता क्या है कि यह से हमारा माइन मैंस है या कोई बड़ी-बड़ी कम्पणी है अब वो्क शाहिए अपने दोहरे खर्च से बचने की रड़िया याibl आप्शने क dellरi को घोसेटशन को फिल्डर होगा तो क्या हुआ फिर हमारे साइडिंग पॉइंट पे अंलोड किया, फिर हमारे साइडिंग पॉइंट पे मेरा रैक पे लोड हुआ, तो इसमें उसका एक्स्टा कोस्ट आता है, रेलवे भी क्या करती है कि भाई डोर टू डोर सेवा देने की विए है उसके कमपणी तक जहां तक उसका फैक्ट्री है यह कोल माइन्स की एंदिया तक एक लाइन विछा जिसको हम लोग साइडिंग करते हैं तो उस साइडिंग के लिए साइडिंग भूत तरह का होता है और अब को एक इंपोर्टिंट बात बता दें से अक्छो में प्राइवेट सेडिंग होता है श्टेट सेट स्टारिंग के वा कि पार्ति पैसा दिया और रेल का भी पैसा लगा दोनों पैसा प्यूत्कूल नहाअ कॉंसेप्ट आए है प्याइट फैट्रवेड टर्मिनाव और आप से पुछा जा सकता है नये तौर पे तो आप साइडिंग चार्ज के साथ साथ आप नेट पे PFT को भी देखने का प्रयास करें कि जो उसकता है कि उशन जो भी हो रहा है नयांगे हमरा पुराना सिस्टम था अब लगबख साइडिंग चल रहा है वहीं चल रहा है यह दिया गया है कि आप साइड निंग को प्राइब फियर प्राविट यह चल रहा है ये हो जाएंगे तो Siding Charging में है कि वह परवार जो परतेक माल डिबेक के रिए उपयोग करता दौरा Siding का उपयोग करने के लिए किया जाता है वह माल डिबा चाहिन लगा हो सकता है या ठाली हो यदि इसकी Siding से Station उल्टी ढुलाइक की जाती है तो यह परवार लिए जाता है इन परवारों की वस्वली अस्थानिय तोर पर होती है इसको हम लोग कहते हैं Siding Charging और Station or Standing का एक छोटा सा लास्ट पार्ट है Sunting Charging तो हम Siding पर तो बताए अब Siding पर माल लदाएगा तो हमारा इंजिंग क्या करेंगा वजो लोगो है वो रेलवेक का जो लोगो रहेगा वो संटिंग करेगा माल पर लागंवों और यह करने की तो हम इसकी वें संटिंग चार्ज में लेते हैं तो यह है साइडिंग और संटिंग चार्ज तो आज हम लोग नॉर्मली आपसे जो पार्ट इसकस के अब लग बारा बच के शत्रीस मिनट हो चुटा है चार मिनट की बचा है प्लास आफ होगा जब हमारा एकाउंट्स का टाइम भी चल रहा है वाकि चीज हम लोग कल करेंगे है कि तो हम ल бег ज्यों संतिंग चार्जे यह अभी तक हम लोग टो चण्चा किया अब टार्यों हें विए प्राइवेट ठील प्राइविट में चैनल वां ट्रीम devotee टे को और अब हम दो तो इस धंग से हम लोगो ने आज लगमक एक क्लास किया कल इसको हम कोशिच करें कि करें कि करें और तो हम ऐसा उम्यद करते हैं कि वह आप से चूपना नहीं चाहिए वह सौट में भी होगा और एक्स्ट्रा भी करें के आप से कम करें कि क्या क्या करना चाहिए तो आज के लिए फिलाव दोस्त अपने बोला संटिंग चार्ज वह हुआ कि जैसे हम लोगों ने बताया कि साइडिंग पर हम रैक तो गया साइडिंग पर तो जो फैक्ट्री के लिए साइडिंग पर गया हुआ है माल ला देगा तो वहां पर संटिंग करेंगा आगे पीछे संटिंग का मतब क्या होता है हम लोग देखते हैं कि इस्टेशन पर पैसेंजर को ट्रेन को आगे पीछे इंजन करके तुर करवाया जाता है सही ट्रैक पर लाइने के लाने के लिए उसी तरह रैक पर माल लदाने के दौरान सही धंग से हम लोग उसको मूब्मेंट करने के लिए सही वैगन पर समाल कि यह संटिक चांज तो आज कि और किसी को कोई आउट ऐसे तो भी चैट करके दिया सब्सक्राइब है और ताइम को भी अगे पतम होने वाला सर के पास दिया है कि कहां अब टाइन के अज की आज सब्सक्राइब करना है तो जो सब्सक्राइब ने को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें नहीं कि वह लास्ट में आपको नोट डाउन करके रखिए या चैट करके रखिए और जो कुसंस को उसका जवाब सर देंगे बिल्कुल इसको डाउट नहीं है नहीं है सर बहुत अच्छा से पढ़ा है आप लोगो अच्छा लगा तो फीड़ा कॉम में फीड़ा इनका जरूर दीजेगा और यूटूपर जागर के लाइक दीजेगा अच्छा थैंक यू सर ऑगिए पांका शुमार वर्मा धान रखिएगा पंकश कुमार बर्मा थे मारे ट्रेपिक इंज में और इंका फीड़क वाब अब है उस तरह से में सन्किया हुआ है टाइमिंग उनका थार्ट सेशन रहेगा बसकाली इंटर्चेंज वा इंटर्नली तो उसको कर देख लिए देखे लिए मंकाच कुमार बर्मा नाम रखिए गया ठीक है ओक्यों सभी का धन्यवाद अल्पा और आप लोग अच्छा है आप लोग अच्छा है कि आप लोग सभी लोग पर्जेंट है सब लोग दम देखे कि अग्दम बारा बज़े सब लोग पर्जेंट हो गया है पटापट पटापट 35 34 36 तक पहुंच गया लोग तो यह अच्छा है और रिस्तर से रखना है और हमको उमीदर कि 2-3 दिन जो ब सब्सक्राइब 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 rengin और तो कि अधियर है यह सकत्स नुका इसर और यह करे मिरा रहा है कि उच्शी अच्छीर हसे इस काहने इस जो सारा एक साथ कल शेयर कर दिया जागा जो भी आपका डाउन होगा आप लोग अगली लुक्लास में भी सर से पूछ सकते हैं अब अब इसम करते हैं अब सबसे रिक्वेस्ट आप लोग सेडिक लीजिए और कोस्का कोस्टन सेंसरे टॉपिक वाई जो रहता ही है उसमें कुछ कोस्टन सेंसरे अपनो डाउन के रखिये ताकि सरसे फिर पूसके पूसके तो बता सकेंगे सर ठीक है है विदेए सबसे का रहिए स WORK